बोचपुरी सुपस्टार दबंग स्टार कोई और नहीं पवन सिंग है लेकिन बॉलिवुड में दबंगाई किसी की चलती है तो वो सल्मान खान की अब आपको हम कुछ ऐसी बाते बताने वाले हैं जहां पर आपको देख कर लगेगा कि सल्मान खान से काफ़े इंस्पायर हैं पावर स्टार पावन सिंग सल्मान खान के ही साथ फिल्में रिलीज करते हैं उनके बैक टू बैग इत पर सल्मान खान के साथ ही फिल्में रिलीज होती हैं और यूपी बिहार में खूब बिजनस भी करती हैं ये बात और है यूपी बिहार के सिनेमा घरों में दबंग गई सिर्फ पवन सिंग की चलती है लेकिन क्या ऐसा कारण है तो आईए आज हम आपको बताते हैं सल्मान खान के स्टाइल को सल्मान खान के के ये भी बताया था कि सल्मान खान से उनकी एक अपकमिन प्रोजेक्ट की बात चल रही है अगर सब कुछ फाइनलाइज रहा तो वो प्रोजेक्ट भी जल्दी आएगा अब हम आपको बताते हैं कि सल्मान खान के साथ ये फिल्में क्यों रिलीज करते हैं इद पर पवन सि सल्मान खान की तरह ही ईद को अपना लकी चा मानते हैं और ये कहते हैं कि जब जब ईद पर उनकी फिल्में रिलीज होई हैं वो सुपर हिट गई हैं साथ ही सल्मान खान के काम को भी वो बहुत ही जादा पसंद करते हैं जैसे कि सल्मान खान द्वारा चैरिटी करना सल्मान खान द्वारा नए टैलेंट को लॉंच करना और सलमान खान जैसे ही एक्शन और फिर उसी तरह के डान्स को भी वो फॉलो करते हैं जी हां सलमान खान को इसलिए फॉलो करते हैं और सलमान खान को अपना फेवरिट इसलिए पवन सिंग बताते हैं कि जिस तरह का जिसे प्यार की बात आती है और जब किसी से अपने दोस्ती निभाने की बात आती है तो ऐसी कहानिया भी आपने बहुत सुन रखी होंगी जी हाँ अपने दोस्तों का साथ जिस तरह सलमान खान नहीं छोड़ते ठीक उसी तरह से पवन सिंग भी अपने दोस्तों का साथ बिलकुल नहीं छोड़ते लेकिन जो चीज पसंद ना आए फिर उसकी तरफ पलट कर देखते भी नहीं है अब बात अगर आप गल्फ्रेंड की कर लें तो नीजी जीवन में सलमान खान की भी कई गल्फ्रेंड रही है और पवन सिंग की भी कई गल्फ्रेंड रही है और बस इन दोनों में आंतर इतना है कि सलमान खान ने शादी नहीं की है और पवन सिंग शादी शुदा है वैसे आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये बता सकते हैं कि इन फ्यूचिर क्या आप सिल्मान खान और पवन सिंग को सिल्वर स्कीन पर एक साथ देखना चाहते हैं